Welcome to OnlyIAS। स्वागत है आप सभी लोगों का Prelim Booster News Discussion में। आज है 7 जनवरी 2022। तो आइए देख लेते हैं कि ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो आज हम कवर करने वाले हैं। हमारा फर्स्ट आर्टिकल नीट 3.0 या 3.0 के बारे में है। हाल ही में यूनियन एजुकेशन मिनिस्टर ने लॉन्च किया है एक national education alliance for technology, short में आप इसे नीट बोल सकते हैं। फर्दर इसी के साथ AICTE यानी कि All India Council for Technical Education ने प्रिस्क्राइब की हैं कुछ टेक्निकल बुक्स को रीजनल लैंग्वेजेस में। देखिए, टेक्निकल बुक्स जो इंजीनियरिंग वगैरह में काम आती हैं वो बेसिकली इंग्लिश में ही होती हैं, लेकिन धीमे-धीमे इन्हें रीजनल लैंग्वेजेस में भी लाने का काम किया जा रहा है। ये है क्या एग्जैक्टली नीट? नीट एक पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप है जहां पे गवर्नमेंट और एजुकेशन टेक्नोलॉजी में काम करने वाली कंपनीज आती हैं। देखिए, कई सारी कंपनीज हैं जो कुछ ऐसे प्लेटफॉर्म तैयार करती हैं जहां से टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके एजुकेशन इंपार्ट की जा सकती है। गवर्नमेंट की ओर से इसका हिस्सा है AICTE यानी कि All India Council for Technical Education, और कई सारी प्राइवेट एडुटेक कंपनीज इसमें जुड़ जाएंगी। ये इनिशिएटिव कुछ ऐसा होगा जिसके जरिए हम एजुकेशन के सेक्टर में टेक्नोलॉजिकल सॉल्यूशंस लेकर आएंगे। इससे यंगस्टर्स की एम्प्लॉयबिलिटी बढ़ेगी और स्टूडेंट्स को इन इस तरीके से टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके पढ़ने में काफी ज्यादा कन्वीनियंस हो जाएगी। ये जो सॉल्यूशंस हैं इनमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का भी इस्तेमाल किया जाएगा ताकि स्टूडेंट्स अपनी ईज के हिसाब से जो भी एजुकेशन है उसे अवेल कर सकें। AICTE ने, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के तहत आती है, वो इस पूरे प्रोसेस को फैसिलिटेट कर रहे हैं। जो मिनिस्ट्री है वो ये भी इंश्योर करेगी कि जो भी सॉल्यूशंस यहाँ से तैयार किए जाएं वो Society के सभी मेंबर्स के लिए फ्रीली अवेलेबल हों, बेसिकली इकोनॉमिकली बैकवर्ड स्टूडेंट्स के लिए। नीट 3.0 ये एकमात्र ऐसा सिंगल प्लेटफॉर्म बन जाएगा जहां पर edtech solutions and courses available होंगे देश में किसी भी स्टूडेंट के लिए। AICTE ने जो प्रिस्क्राइब की हैं टेक्निकल बुक्स रीजनल लैंग्वेज में, उन पर भी बात करते हैं। India की स्ट्रेंथ लाइस है, मतलब मिलेगी हमें डाइवर्स लैंग्वेजेस में, चूंकि India एक डाइवर्स कंट्री है तो यहाँ पर अलग-अलग भाषाएं बोली जाती हैं, तो हमें इसे हार्नेस करना होगा, तभी हम एक इनोवेटिव Society की ओर आगे बढ़ पाएंगे। इसी ऑब्जेक्टिव को अटेन करने के उद्देश्य से, ताकि जो रीजनल लैंग्वेज में, अब जरूरी तो नहीं कि सबको इंग्लिश आती हो, इन दैट केस जो साइंटिफिक थिंकिंग है या रैशनल थिंकिंग है वो रीजनल लैंग्वेजेस में जो बुक्स हैं उनके थ्रू लोगों तक पहुंचाई जाए, ताकि एक यंगस्टर एक ग्लोबल सिटीजन बन सके। That will be the objective. हमारा next article National Tiger Conservation Authority यानी कि NTCA के बारे में है। 19वीं मीटिंग हुई है नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी की यूनियन मिनिस्टर फॉर Environment की चेयरमैनशिप में।
इसके साथ ही साथ एक और इनिशिएटिव लॉन्च किया गया, एक्शन प्लान लॉन्च किया गया है। किस उद्देश्य से? कि India में चीता को इंट्रोड्यूस किया जाए। तो क्या चीता India में नहीं पाए जाते? कभी किसी ज़माने में पाए जाते थे, अब तो नहीं पाए जाते, लेकिन लग रहा है कि अब पाए जाएंगे, because एक बार फिर से हम चीता को India में इंट्रोड्यूस करने वाले हैं। ये बात भी करेंगे, लेकिन उसके पहले जानेंगे एनटीसीए के बारे में। एनटीसीए को, एनटीसीए का फुल फॉर्म पता है ना, नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी। 2005 में इसे बनाया गया था टाइगर टास्क फोर्स की रिकमेंडेशन पे। स्टैच्यूटरी बॉडी है। स्टैच्यूटरी बॉडी का मतलब समझते हैं ना आप, मतलब इसके लिए कोई कानून आया होगा, किसी एक्ट के तहत इसे बनाया गया होगा। इसे बनाया गया है Ministry of Environment Forest and Climate Change के तहत, मतलब ये काम इस मिनिस्ट्री के तहत करता है, लेकिन है स्टैच्यूटरी बॉडी, मतलब एक कानून तो रहा होगा। तो इसके लिए जो कानून है that is Wild Life Protection Act of 1972, Wild Life Protection Act of 1972 के तहत ही इसे कंस्टिट्यूट किया गया है, and that's why it is a statutory body. Objective इसका पहला तो ये था कि प्रोजेक्ट टाइगर के तहत जो भी प्रावधान हैं उन्हें एक लीगल बेसिस दे दिया जाए ताकि उन्हें जरूर से इंप्लीमेंट कर लिया जाए। दूसरी बात ये थी कि सेंटर स्टेट के बीच में एक रिलेशनशिप स्टैब्लिश की जाए एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग के थ्रू, ताकि जो भी टाइगर रिजर्व्स राज्यों में हैं उनमें अच्छे तरीके से वहां के जीवों का ध्यान रखा जाए, या बेसिकली टाइगर्स का ध्यान रखा जाए। तीसरी बात कि पार्लियामेंट को एक इंसाइट देना कि टाइगर्स की क्या कंडीशन है देश में। और सबसे लास्ट में जो भी लोग ऐसे एरियाज में रहते हैं जहां पर टाइगर रिजर्व है उनकी लाइवलीहुड का भी ध्यान रखना है। Action plan for introducing cheetah in India, ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, इस पर भी ध्यान देते हैं। ध्यान दीजिएगा कि उन्नीस सौ बावन यानी कि 1952 के पहले India में चीता हुआ करते थे, लेकिन इंसानों की बहुत ही बहादुरी की वजह से हमने उनका पूरी बहादुरी से शिकार करके उन्हें जान से मार दिया और हमने एक और सफलता हासिल की और चीता को पूरी तरीके से खत्म कर दिया। तो एक प्रजाति को हमने भारत से नस्ते नाबूद कर दिया और ये मानवता की बहुत बड़ी जीत रही, जिसके बाद चीता भारत से पूरी तरीके से खत्म हो गए। जब भारत गुलामी की जंजीरों में जकड़ा हुआ था तो चीता को एक्सटिंक्ट करके हमने अंग्रेजों का लालच भी पूरा कर लिया और राजे रजवाड़ों के शौक भी पूरे हो गए, लेकिन हमने ये सफलता हासिल की और चीता को खत्म कर दिया। लेकिन उसके बाद हमें इस बात का एहसास हुआ कि हमने किया क्या है, और अब हम चाहते हैं कि हमारे पास एक बार फिर से जो एक मैजेस्टिक एनिमल है वो हमारे देश में आए। इसी वजह से हम उसे ट्रांसलोकेट करने की प्लानिंग कर रहे हैं। आठ से बारह चीता इंट्रोड्यूस किए जाने वाले हैं जो उम्मीदतन आएंगे साउथ अफ्रीका, नामीबिया और बोत्सवाना से। इन्हें लाया जाएगा कूनो पालपुर नेशनल पार्क में, जो कि मध्य प्रदेश में सिचुएटेड है। अगर ऐसा हो पाया तो ये दुनिया का पहला इंटरकॉन्टिनेंटल चीता रिलोकेशन प्रोजेक्ट होगा, जहां पर एक कॉन्टिनेंट से चीता को दूसरे कॉन्टिनेंट पर लाया जाएगा। अगर हम ऐसा कर पाए तो निश्चित तौर पर यह एक अच्छी बात होगी। इसी दौरान वाटर एटलस भी रिलीज किया गया। वाटर एटलस को रिलीज किया गया है Ministry of Environment Forest and Climate Change के द्वारा। भारत में जो भी ऐसे टाइगर बियरिंग एरियाज हैं उसके भीतर जो भी वाटर बॉडीज हैं उनका एक एटलस होगा। वहां पर वाटर का लेवल क्या है, वाटर बॉडी किस कंडीशन में है, इसकी सारी जानकारी इस एटलस से हमें मिल जाएगी। यहाँ पे जो भी बॉडीज हैं अलग अलग जगहों पे उनका पूरा डेटा मिल जाएगा, जैसे कि Shivalik hills, Gangetic plain, central Indian landscape या ईस्टर्न घाट, वेस्टर्न घाट, इन सभी जगहों पे जो भी वाटर बॉडीज हैं उसकी जानकारी हमें यहाँ से मिल जाएगी।
यहां पर देखिए जो एटलस है उसको रिमोट सेंसिंग डेटा या जीआईएस जो भी लोकेशन होती है हम उसको ज्योग्राफी के साथ लिंक करके उसका डेटा तैयार कर लेते हैं, तो उसका भी इस्तेमाल किया जाएगा। चीता के बारे में बात करें तो चीता को साइंटिफिकली कहा जाता है एसिनोनिक्स जुबैतस। ये अफ्रीका और सेंट्रल ईरान के नेटिव हैं। दुनिया का सबसे तेजी से दौड़ने वाला एनिमल है ये। ये 80 से 120 किलोमीटर पर आवर की स्पीड अचीव कर सकता है। ये सेरेंगेती में जो सवाना का रीजन है, अफ्रीका का एक रीजन है ये सेरेंगेती का, वहां पर पाया जाता है। जो हिली डेजर्ट है ईरान का और सहारा रेंजेस, सहारा का जो रीजन है वहां पे जो माउंटेन रीजन्स है वहां पर भी मिल जाता है। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में वल्नरेबल है। India में खत्म हो चुका है लेकिन दुनिया के अन्य देशों में है, that's why ये अभी भी वल्नरेबल है। हमारा next article mud crab reo virus के बारे में है। एक वायरस देखने को मिल रहा है। ये जो वायरस है ये मड क्रैब को पूरी तरीके से प्रभावित कर रहा है। Mud crab reo virus Reoviridae family से बिलोंग करता है और वाइल्ड क्रैब को बहुत बड़ी संख्या में ये मार रहा है। वाइल्ड क्रैब में होने वाली बीमारी जो इस रिवो वायरस से होती है उसे स्लीपिंग डिसीज कहा जाता है, जिसके बाद ये क्रैब बड़ी तेजी से मरने लग जाते हैं। ये वायरस जो ये मड क्रैब या वाइल्ड क्रैब हैं, इनके हिपैटोपेंक्रियास, इंटेस्टाइन या गिल्स, गिल्स मतलब गलफड़े, उनके टिश्यूज को प्रभावित करता है और अंततः उनकी जान चली जाती है। वाइल्ड क्रैब या मड क्रैब की बात करें तो इन्हें साइंटिफिकली सेला सेराटा कहा जाता है। इकोलॉजिकली इंपॉर्टेंट होते हैं, अफ्रीका, एशिया, ऑस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं। इनका जो ऊपर के हिस्से का जो कवर होता है, जो सेल कवर होता है, वो काफी मोटा होता है, ग्रीन या डार्क ब्राउन कलर का होता है, जो कि काफी कॉमन है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल एक्वामेशन के बारे में है। डेस्मॉन्ड टूटू जी, जो कि अफ्रीका में नस्ल भेद के खिलाफ लड़ाई लड़े जाने को लेकर जाने जाते हैं, काफी प्रोमिनेंट फिगर रहे हैं साउथ अफ्रीका की हिस्ट्री में। इन्हें नोबेल पीस प्राइज भी मिला इनके इन एफर्ट्स के लिए। अभी हाल ही में उन्होंने अपनी अंतिम सांस ली। उनकी अंतिम इच्छा ये थी कि जब उनकी मृत्यु हो तो उनको कुछ इस तरीके से क्रिमेट किया जाए जिससे कि एनवायरनमेंट को नुकसान ना हो, मतलब कोई भी एनवायरनमेंट फ्रेंडली मेथड ऑप्ट किया जाए। और उनकी इच्छा थी कि उनको एक्वामेशन के जरिए क्रिमेट किया जाए, बिल्कुल वही किया गया और इसी वजह से एक्वामेशन न्यूज में आया। क्या है एक्वामेशन? एक्वामेशन को हम कई अन्य नामों से पुकारते हैं, जैसे कि water cremation, green cremation, chemical cremation, alkaline hydrolysis या फिर फ्लेमलेस क्रिमेशन। इतने सारे नाम दे दिए हमने इसे, बट ये है क्या? ये एक ऐसा क्रिमेशन है, एक ऐसा दाह संस्कार है आप कह सकते हैं, जिसमें आग की बजाय पानी का इस्तेमाल किया जाता है। जो वर्ड है एक्वा, इससे आपको समझ में आ ही गया होगा कि पानी का कोई रोल होगा। एक्वामेशन में करते क्या हैं कि बॉडी को एक मिक्सचर में डुबो दिया जाता है तीन से चार घंटों के लिए। ये जो मिक्सचर होता है इसमें 95% तो पानी ही होता है, लेकिन 5% अल्कलाइन मटेरियल होता है जिसमें सोडियम या पोटेशियम को इस्तेमाल किया जाता है। फर्दर इसे एक चैम्बर में रखा जाता है जहां पर काफी ज्यादा प्रेशर क्रिएट करने के साथ साथ 150 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर भी अचीव किया जाता है।
इस टेम्परेचर और प्रेशर की वजह से बॉडी के जो भी टिश्यूज हैं या फिर ऑर्गेनिक जो सेल के लिंक्स हैं वो टूट जाते हैं, जो केमिकल कंपाउंड्स हैं वो पूरी तरीके से टूट जाते हैं। ये जो जेंटल वाटर फ्लो होता है, टेम्परेचर होता है या फिर एल्कलिनिटी होती है, वो पूरी तरीके से जो ऑर्गेनिक मटेरियल है बॉडी का उसको ब्रेक डाउन कर देती है। जो डिकम्पोजिशन होता है ये अल्कलाइन हाइड्रोलिसिस की प्रक्रिया में ये बिल्कुल वैसा ही है जब किसी व्यक्ति को बरी किया जाता है तो होता है। जब कोई भी इंसान बरी किया जाता है तो धीमे-धीमे उसके जो केमिकल कंपाउंड्स हैं बॉडी के वो टूटते हैं। ये नेचुरल प्रोसेस है, लेकिन नेचर में ये बहुत धीमे-धीमे होता है। एक्वामेशन के जरिए केमिकल्स का इस्तेमाल करके हम इस पूरी प्रक्रिया को तेजी दे देते हैं। इसके बाद बॉडी का पूरा हिस्सा लिक्विफाई हो जाता है, जिसमें कुछ बोन्स बच जाती हैं, बाकी सब कुछ लिक्विड में कन्वर्ट हो जाता है। ये लिक्विड एक न्यूट्रल लिक्विड होता है। न्यूट्रल लिक्विड कह लीजिए या स्टेराइल लिक्विड कह लीजिए, बिकॉज इसमें ना तो कोई टिश्यू बचता है और ना ही डीएनए। मतलब जो लिक्विड बचता है उसमें ऐसा कुछ भी स्पेशल नहीं होता, इसीलिए उसे नॉर्मली वाटर या वेस्ट वाटर के साथ बहाया जा सकता है, उसमें कोई समस्या नहीं है। कुछ ड्राइड बोन्स रह जाती हैं, उन्हें ओवन में सुखा लिया जाता है, जिसके बाद वो वाइट डस्ट में कन्वर्ट हो जाता है। उसके बाद अगर उसको जिस भी, जिस भी तरीके से क्रिमेट करना हो, कुछ लोग उन बोन्स, बोन रिमेन्स को दफना सकते हैं या पानी में बहा सकते हैं, जो भी प्रक्रिया अपनानी है अपनाई जा सकती है। और बाकी का जो पानी है उसे वेस्ट वाटर की तरह डिस्चार्ज किया जा सकता है। तो ये एक्वामेशन की प्रक्रिया में हम बात कर रहे थे। एक्वामेशन की हिस्ट्री क्या है, मतलब ये जो तरीका है क्रिमेशन का, ये हमें कब मिला? एक्वामेशन की प्रक्रिया को 1888 में ही एक फार्मर ने ईजाद कर लिया था, नाम था एमोस हर्बर्ट हैंसन। वो एक्चुअली में कोई क्रिमेशन की प्रक्रिया नहीं तैयार कर रहे थे, वो तो जो एनिमल्स मर जाते थे उन्हें जलाकर या फिर हीट के जरिए फर्टिलाइजर बनाने की प्रक्रिया तैयार कर रहे थे, और बाय डिफॉल्ट उन्हें एक्वामेशन की प्रक्रिया के बारे में पता चल गया और उन्होंने इसे पेटेंट भी करवा लिया 1888 में। इसका फर्स्ट कमर्शियल सिस्टम स्टैब्लिश किया गया एल्बनी मेडिकल कॉलेज में 1993 में। उसके बाद कई सारे हॉस्पिटल्स में, यूनिवर्सिटीज़ में जो डोनेटेड बॉडी होती है उसमें इस प्रक्रिया को इस्तेमाल किया जाने लगा। इसके कई सारे फायदे हैं, जैसे कि इसमें जो हीट इस्तेमाल होती है वो नॉर्मल क्रिमेशन की प्रक्रिया के कंपैरिजन में 5 गुना कम होती है। जैसे अगर हम इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल करते हैं बॉडी को क्रिमेट करने के लिए या लकड़ियों के सहारे जलाते हैं, उसमें बहुत ज़्यादा हीट चाहिए होती है, तो कम एनर्जी रिक्वायर्ड है एक्वामेशन में। फर्दर ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन भी इसमें नॉर्मल क्रिमेशन की प्रक्रिया से 35% कम होता है। तो कुल मिला के जो ट्रेडिशनल क्रिमेशन मेथड है उसकी तुलना में ये ज़्यादा ग्रीनर अल्टरनेटिव है। एक्वामेशन कई सारे देशों में लीगल है। साउथ अफ्रीका में ये पहले लीगल नहीं हुआ करता था। 2019 में साउथ अफ्रीका, अफ्रीका में भी एक्वामेशन को लीगल कर दिया गया। इस तरीके से जो डेस्मंड टूटू जी हैं उनकी बॉडी को क्रिमेट किया गया। तो एक्वामेशन अगर न्यूज़ में आए तो ज़रूर से आप इसकी प्रक्रिया को भी समझते रहिए और इस संबंध में प्रश्नों को टैकल करने के लिए तैयार रहिएगा। यूपीएससी इस प्रकार की यूनिक टॉपिक्स पर बड़ा ध्यान देती है और इंटरेस्टेड भी रहती है, तो आप भी अपना इंटरेस्ट ऐसे टॉपिक्स पर ज़रूर से बनाएं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उड़ान एकेडमी के बारे में है। 2021 में उन्होंने एक रिकॉर्ड अचीव किया। एक साल के भीतर इन्होंने 19,000 फ्लाइंग आवर्स अचीव किए, मतलब 19,000 घंटे जो भी इनके पास प्लेन्स हैं वो हवा में रहे।
इग्रुआ, हम शॉर्ट में इसे पुकारेंगे। ये एक फ्लाइंग ट्रेनिंग स्कूल है। 1986 में बनाया गया था ऑटोनॉमस बॉडी के तहत सोसाइटीज रजिस्ट्रेशन एक्ट ऑफ 1860 के अंडर में। इसे एक गवर्निंग काउंसिल एडमिनिस्टर करती है, जिसके एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होते हैं मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के सेक्रेटरी। ये अमेठी उत्तर प्रदेश में सिचुएटेड है। जो इग्रुआ है इसकी सिग्निफिकेंस ये है कि Afghanistan, Royal Nepal Airline, Mauritius, Zambia, Seychelles के जो भी फॉरेन नेशनल्स हैं उन्हें यहाँ पायलट ट्रेनिंग दी गई है। Further Indian Airlines, BSF, coast guard के कैंडिडेट्स जो हो गए, Indian air force, Indian navy, उनके भी जो पर्सनल्स हैं उन्हें ट्रेनिंग दी जाती है अगर रिक्वायर्ड हो तो। 19,000 घंटे इसने 2021 में अचीव किए, जबकि इनका एवरेज पिछले 5 सालों में महज 15,000 घंटों का रहा है और 2020 में तो उन्होंने महज 11,000 घंटे ही उड़ान भरी थी क्योंकि कोविड की सिचुएशन चल रही थी। 19,000 घंटे इन्होंने अचीव किए डिस्पाइट पेंडेमिक और जो तौकते साइक्लोन आया था उसके बावजूद, तो अच्छी बात है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल तख्त दमदमा साहिब जी के बारे में है। पंजाब असेंबली इलेक्शंस आने वाले हैं। आम आदमी पार्टी निश्चित तौर पे पंजाब में जो रेसिडेंट्स हैं उन्हें अट्रैक्ट करने की कोशिश करेगी। उसी के एक प्रयास स्वरूप उन्होंने दिल्ली असेंबली में एक अमेंडमेंट बिल प्रपोज किया, जिसके तहत वो दिल्ली सिख गुरुद्वारा एक्ट 1971 में कुछ अमेंडमेंट करने वाले हैं। और इस अमेंडमेंट के तहत जो तख्त दमदमा साहिब जी हैं उन्हें सिख कम्युनिटी के पांचवें तख्त के रूप में मान्यता देगा दिल्ली, या जो दिल्ली की सरकार है वो मान्यता देगी। अब देखिए, बात करते हैं हम तख्त के बारे में। ये जो तख्त है ये काइंड ऑफ थ्रोन होता है, एक अथॉरिटी होती है, एक ऐसी अथॉरिटी जो सिखों में टेम्पोरल है, लौकिक है, मतलब धरती पर रिसाइड करने वाली एक अथॉरिटी। अक्सर यहाँ से हुक्म नामाज निकलते हैं समय समय पर जो सिख कम्युनिटी को प्रभावित करने वाले हों या फिर उनके इश्यूज से रिलेटेड हों। 5 सिख तख्त हैं जिनमें से 3 तो पंजाब में ही लोकेटेड हैं, एक है महाराष्ट्र में और एक है बिहार में। इन पांचों तख्त के बारे में हम जानकारी हासिल करेंगे। इनमें सबसे प्रोमिनेंट है अकाल तख्त। जो अकाल तख्त है वो अमृतसर में लोकेटेड है। ये तख्त में सबसे पुराना तख्त माना जाता है और पांचों तख्त में ये सबसे सुप्रीम, सबसे सर्वोच्च है। इसे 1606 में स्टैब्लिश किया गया था गुरु हरगोबिंद जी के द्वारा। बाकी के 4 तख्त ये सभी गुरु गोबिंद सिंह जी से जुड़े हुए हैं जो कि 10वें सिख गुरु रहे हैं। तख्त केशगढ़ साहिब ये आनंदपुर साहिब में है, पंजाब में। यहीं पर गुरु गोबिंद सिंह जी ने खालसा की शुरुआत की थी, जिसके तहत सिख वॉरियर्स को तैयार किया जाने लगा था 1699 में। तख्त पटना साहिब, यहां पर गुरु गोविंद सिंह जी का जन्म हुआ था 1666 में। तख्त हजूर साहिब ये नांदेड़ में है, अगर मैं सही प्रोनाउंसिएट कर रहा हूं तो। गुरु गोबिंद सिंह जी ने यहां पर समय बिताया था और 1708 में यहीं पर उनका अंतिम संस्कार किया गया।
तख्त दमदमा साहिब, ये तलवंडी साबो में है, भतिंडा में भतिंडा में। गुरु गोविंद सिंह जी ने अपने कई सारे महीने यहाँ बिताए थे, यहाँ दम लिया था, आराम किया था, दैट्स वाई इसे दमदमा साहिब कहते हैं। अब आपको लग रहा होगा कि पांचवां तख्त दमदमा साहिब है, तो ये दिल्ली की सरकार करने क्या वाली है? लाइक हम सभी लोगों को पता है कि जो तख्त दमदमा साहिब है वो पांचवां तख्त है सिख कम्युनिटी का, तो फिर ये पांचवें तख्त के रूप में उसे कैसे रिकॉग्नाइज कर रहे हैं? ये मतलब मामला क्या है एग्जैक्टली अगर वो ऑलरेडी पांचवां तख्त है तो? देखिए, इसका मतलब ये है कि अभी तक जो दिल्ली सिख गुरुद्वारा मैनेजमेंट कमेटी है उसमें केवल चार मेंबर्स ही होते हैं, वो चार तख्त से आते हैं। मतलब ऑफिशियली जो दिल्ली सरकार है वो चार तख्त को मान्यता देती है लीगल वे में, और वहां के जो भी जत्थेदार होते हैं, मतलब चीफ होते हैं, वो मेंबर होते हैं दिल्ली सिख गुरुद्वारा मैनेजमेंट कमेटी के, तो केवल चार ही होते हैं। जब वो इसमें अमेंडमेंट करके इस पांचवें को भी मान्यता दे देंगे तख्त दमदमा साहिब जी को, तो यहां के भी जो एक चीफ होंगे वो इस दिल्ली सिख गुरुद्वारा मैनेजमेंट कमेटी के एक्स ऑफिशियल मेंबर के रूप में शामिल हो पाएंगे। तो इस अंतर का या फिर ये जो अभी अमेंडमेंट किया जा रहा है इसका ये प्रभाव होगा। तो अभी आपको समझ में आ गया होगा कि ऑलरेडी ये जब तख्त पांचवां तख्त है तब भी दिल्ली सरकार की मान्यता देने के बाद क्या परिवर्तन आएगा। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल चिल्का लेक के बारे में है। वाटर बर्ड सर्वे हुआ 2022 का चिल्का लेक में। 11 लाख वाटर बर्ड्स और वेटलैंड डिपेंडेंट स्पीसीज ने इस लेक को विजिट किया, इसीलिए ये लेक न्यूज में आई। ब्रैकिश वाटर लगून है, पानी सलाइन होता है लेकिन कंपैरेटिवली कम, इसीलिए ब्रैकिश वाटर कहा जा रहा है। ये पुरी, खुर्दा और जो गंजम डिस्ट्रिक्ट है उड़ीसा के, वहां पर आपको मिलेगा। जो दया रिवर है उसके माउथ पर ही ये लेक बनी है, बे ऑफ बंगाल के बिल्कुल मुहाने पे। ये एशिया की सबसे बड़ी और दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी लगून लेक है। जो सबसे बड़ी है वो तो कैलेडोनियन कैलेडोनियन बैरियर रीफ है, ठीक है। फर्दर 1981 में चिल्का लेक भारत की पहला या भारत का पहला वेटलैंड बना, जिसे wetland of international importance declare किया गया अंडर रामसर साइट या रामसर कन्वेंशन। इसका मतलब कि यहां पर इकोलॉजिकल कंडीशंस बदल रही थी और ये लेक थ्रेट में थी, बाद में इसे निकाल दिया गया। यहां पर एक टेम्पल है, काली जी टेम्पल, जो कि चिल्का लेक के एक आइलैंड पर है। ऐसा माना जाता है कि गॉडेस काली जी वहां पर निवास करती हैं। एक बर्ड सेंचुरी भी है, नालाबना आइलैंड यानी कि फॉरेस्ट ऑफ रीड। यहाँ 16 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया चिल्का लेक का इसमें कवर हो जाता है। इसे 1987 में बर्ड सेंचुरी का दर्जा दिया गया था। फौना में हमें यहाँ बेसिकली एरावडी डॉल्फिन मिलती हैं। चिल्का लेक कई सारे माइग्रेटरी बर्ड्स को होस्ट करती है जो दुनिया के अलग अलग हिस्सों से आते हैं, like Caspian Sea, Lake Baikal, Aral Sea, Russia का जो एक रिमोट पार्ट है, या किर्गिज स्टेपी जो मंगोलिया में है, central South East Asia, Ladakh, Himalaya, इन सभी रीजन से बर्ड्स यहाँ पे आती हैं। कुछ इंपॉर्टेंट बर्ड्स हैं Amur falcon, bar headed geese, neck black necked cranes, marine turtle, dugong, humpback whales, ये सभी यहाँ पर आते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम कुल मिला के ओवरऑल एनिमल्स की भी बात कर रहे हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल शेड्यूल बैंक के बारे में है। आरबीआई ने अभी हाल ही में एयरटेल पेमेंट बैंक को शेड्यूल बैंक का दर्जा दे दिया है under Reserve Bank of India Act 1934।
अगर ये आ जाए सिंपली कि किस बैंक को भी हाल ही में दर्जा दिया गया है तो एयरटेल एयरटेल पेमेंट बैंक, ये आप याद जरूर से रखिएगा। तो शेड्यूल बैंक का मतलब क्या होता है? 1934 का ये जो reserve bank of India act है, इसमें एक सेकंड शेड्यूल है। जब किसी बैंक को इस सेकंड शेड्यूल में जोड़ दिया जाता है तो उसे शेड्यूल बैंक कहा जाता है। इससे उसे कुछ फायदे होते हैं, जैसे कि वो बैंक रेट पर आरबीआई से लोन ले सकता है और उसे ऑटोमेटिकली क्लियरिंग हाउस की मेंबरशिप मिल जाती है। क्लियरिंग हाउस एक इंटरमीडिएट की तरह वर्क करता है बायर्स और सेलर्स के बीच में जो भी फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट बेचे या खरीदे जाते हैं, तो शेड्यूल बैंक को ऑलरेडी उसकी मेंबरशिप मिल जाती है। ठीक है, पेमेंट बैंक क्या होता है? पेमेंट बैंक को India में फाइनेंशियल इंक्लूजन बेहतर करने के लिए लाया गया, जिसके जरिए जो भी लेबर वर्क फोर्स है, लो इनकम हाउस होल्ड हैं, उन्हें बैंकिंग सर्विसेज सर्विसेज के साथ जोड़ने की कोशिश की गई। ये बहुत ही लिमिटेड मैनर में डिपॉजिट ले सकते हैं। पहले तो ये लिमिट महज एक लाख की हुआ करती थी, बाद में इसे दो लाख कर दिया गया। उम्मीद है आगे और भी बढ़ा दी जाएगी। अगर ये डिपॉजिट ले सकते हैं तो मतलब ये ATM card, debit card, online और मोबाइल बैंकिंग की सर्विसेज भी देंगे। ये तो नॉर्मल सी बात है, लेकिन ये लोन या क्रेडिट कार्ड्स नहीं दे सकते, ये इनको अलाउड नहीं है। यद्यपि ये करंट और सेविंग दोनों प्रकार के अकाउंट्स मैनेज कर सकते हैं। रिविजन करते हैं। चीता आयुसीएन के रेड लिस्ट में इंडेंजर्ड है, गलत, वल्नरेबल है। Mud crab reovirus sleeping disease के नाम से पुकारा जाता है, दैट्स ट्रू. इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उड़ान एकेडमी फ्लाइंग ट्रेनिंग स्कूल है, महाराष्ट्र में लोकेटेड है, गलत, उत्तर प्रदेश के अमेठी में लोकेटेड है। कालीजई टेम्पल पुलिकट लेक की आइलैंड पे है, गलत है, चिल्का लेक की एक आइलैंड पर है। अकाल तख्त अमृतसर में लोकेटेड है, 1606 में गुरु हरगोबिंद जी ने इसे फाउंड किया, सो दैट्स ट्रू. ये सेशन यहाँ पे समाप्त करेंगे। सेशन की PDF ONLYIAS के TELEGRAM Channel पे मिलेगी, वहां जाइए, इसे डाउनलोड करिए और रिवीजन करिए। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।